आप लोग जब भारत के बारे में पढ़ते हैं, भारत को समझते हैं और इसके इतिहास के बारे में देखते हैं, तो आप लोगों को तीन तारीख काफ़ी महत्वपूर्ण लगती हैं। एक तो आपका है 15 अगस्त, जिस दिन आप लोग स्वतंत्रता दिवस यानी कि आज़ादी का दिन मनाते हैं। एक है आपका 26 नवंबर, और जिस दिन आप लोग संविधान दिवस मनाते हैं। और एक है आपका 26 जनवरी, जिस दिन आप लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं। तो इन तीनों तारीखों के बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, चाहे वो स्टेट PCS हो, सिविल सर्विस हो या वनडे एग्जाम हो, तो इनमें से क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं। और अगर आप लोग भारत में रह रहे हैं तो मुझे लगता है कि संविधान के बारे में, आज़ादी के बारे में, गणतंत्र के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। इसके लिए, इस आज़ादी के लिए आज जो हम लोग खुली हवा में एक तरह से सांस ले रहे हैं, बोल पा रहे हैं, कहीं भी आ जा पा रहे हैं, इसके लिए बहुत सारे महानायकों ने अपनी जान दी, तरह तरह की यातनाओं से गुजरना पड़ा, तब जाकर आज हमें ये आज़ादी मिली है। देखिए, हमारा प्यारा भारत है और आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हुआ था, अंग्रेजों से हमें मुक्ति मिली थी। और 1947 के पहले पाकिस्तान और बांग्लादेश भी हमारा हिस्सा था। पन, आप देखते हैं कि 1947 में हमसे अलग होकर पाकिस्तान बन जाता है। ये पाकिस्तान का ही हिस्सा था बांग्लादेश। लेकिन 1971 में आप सभी जानते हैं कि भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और पाकिस्तान के दो टुकड़े कर देती हैं, बांग्लादेश को आज़ाद करती हैं। देखिए, पाकिस्तान से हमारी सीमा राज्य गुजरात की लगती है, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख की लगती है। और बांग्लादेश से आप देखें पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की सीमा लगती है। तो 15 अगस्त 1947 की वजह से 15 अगस्त को आप लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि उस दिन आज़ादी को मिला था, आप लोग स्वतंत्र हुए थे। फिर बात आती है कि 26 नवंबर की, तो 26 नवंबर को आप लोग क्या संविधान दिवस मनाते हैं, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित हो गया था। फिर आप लोग देखेंगे कि 26 जनवरी को क्या हुआ, तो 26 जनवरी 1950 को पूरी तरह से आपका संविधान भी लागू हो चुका था और गणतंत्र के रूप में हमारी स्थापना हो चुकी थी। बहुत सारी संस्थाओं का इस दिन जन्म भी हो चुका था। इसलिए 26 जनवरी को हर साल आप देखते हैं कि हम लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं।
अब आप लोग देखेंगे संविधान हमारा सर्वोच्च भी है और आपने देखा होगा किसी को किसी नेता पर भरोसा हो, किसी धर्म पर भरोसा हो, जाति पर भरोसा हो, भरोसा भाषा पर भरोसा हो ना हो, लेकिन संविधान पर हर किसी को भरोसा रहता है। और जब कहते हैं कि आज़ादी का टाइम आया तो हमारे देश में 565 के करीब रियासतें थीं, सभी आज़ाद होने का ख्वाब देख रही थीं। यानी कि आप देखिए सब अपने अपने आप को देश बनाने की कोशिश कर रही थी। आप देखिए जम्मू कश्मीर अंतिम तक चला, अभी भी विवाद बना हुआ है। और आप देखिए हैदराबाद को देख लीजिए, जूनागढ़ को देख लीजिए। और उस समय हमारे देश के जो पहले गृह मंत्री बने थे, उप प्रधानमंत्री बने थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, कहते हैं उनकी बड़ी रणनीति थी, उन्होंने सभी रियासतों को एक करने का काम किया। और आप देखिए उस समय के हमारे जो भी लोग रहे हैं, जो हमारे हीरो आप लोग कह सकते हैं उस समय के, उन्होंने एक संविधान बनाया। उस संविधान को आप देखिए कि उस समय के बाद से अभी तक हम सबको जोड़ के रखे हुआ है। आपका धर्म कोई भी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन आपकी आस्था, आपकी, आप संविधान को जरूर मानते हैं और संविधान से ही हमारी सरकारें चलती हैं, सब कुछ चलता है, किसी धर्म से कुछ नहीं चलता है हमारे यहाँ। हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है। तो संविधान देश का सर्वोच्च कानून है और नागरिकों से इसका पालन करने की अपेक्षा की जाती है। अब संविधान को भाग तीन को पढ़िए आप लोग, आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं कि भाई आप लोग बोल सकते हैं, आप कोई संगठन बना सकते हैं, आंदोलन कर सकते हैं। लेकिन आप देखिए यहाँ आप लोगों को कर्तव्य भी दिए गए संविधान के भाग चार में, भाग चार का में, और इसमें कह दिया गया है कि भाई देखिए ऐसा है, आप ठीक है, अच्छी बात है, आप लोग करिए अपना काम, आपको अधिकार दिए गए हैं, लेकिन आप सरकारी संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, ये आपका कर्तव्य होना चाहिए। देश की सुरक्षा के लिए आप लोगों को रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहना होगा, ये भी आपका कर्तव्य है। तो ये आप देखिए संविधान, और आप सोचिए कि उस समय संविधान बनाया गया, आज हम लोग उसी को फॉलो कर रहे हैं और उसी के हिसाब से बड़ी सारी समस्याओं का समाधान भी हो रहा है। तो बड़ी दूरदर्शी उस समय के हमारे नेताओं की सोच रही होगी। और भीमराव अंबेडकर साहब, जिन्हें संविधान का आप लोग पिता कहते हैं, सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति थे। आज के नेताओं को आप लोग देख लीजिए, तभी कहता हूं कि आज के नेताओं की तुलना कभी उस समय के नेताओं से नहीं की जा सकती है। जमीन आसमान का फर्क आपको दिखाई देगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने देश को एक करने के लिए दाम धाम दंड भेद सब कुछ अपनाया। ये आज के समय में आप लोग देख लीजिए, राजनीति में अपनी कुर्सी बचाने के लिए, चुनाव जीतने के लिए साम दंड भेद सब कुछ अपनाया जाता है। तो फर्क है हमारे नेताओं में। 15 अगस्त 1947 को भारत एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया था और यह वो तारीख है जिसे लॉर्ड लुई माउंटबेटन द्वारा निर्धारित किया गया था। जैसा कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मित्र देशों की शक्तियों को जापान की अधीनता की दूसरी वर्षगांठ के रूप में चिन्हित किया गया था। भारत के स्वतंत्र होने के बाद इसका अपना कोई संविधान नहीं था और जो कानून उस समय विद्यमान थे वे एक सामान्य कानून प्रणाली और भारत सरकार अधिनियम 1935 के एक संशोधित संस्करण पर आधारित थे, जिसे ब्रिटिश सरकार द्वारा लाया गया था।
और लगभग दो सप्ताह बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब, बी आर अंबेडकर साहब की अध्यक्षता में भारतीय संविधान का मसौदा तैयार करने हेतु एक मसौदा समिति नियुक्त की गई और अंततः भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान दिवस को तैयार किया है और इसे स्वीकार किया है। और दो महीने बाद यानी कि 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ है। देखिए, हम लोगों ने किसी से कोई उधार नहीं लिया है। बहुत सारे लोग बोलते रहते हैं कि हमारा संविधान उधार का थैला है। भाई, उधार का थैला क्या है? हम लोगों ने ज्यों कहते हो तो उठा के इसमें अपने संविधान में शामिल नहीं कर लिया है। हमारे उस समय के संविधान निर्माताओं ने कई देशों का संविधान पढ़ा और फिर हम लोगों ने उसमें से जो अच्छाई थी उसमें परिवर्तित करके अपने भारत के संविधान में शामिल कर लिया। और फिर दूसरी बात, अगर अच्छाइयां कहीं से मिल रही हैं तो उसे लेने में क्या गुजर, क्या परेशानी है, होनी भी नहीं चाहिए। फिर आप देखते हैं कि एक और तारीख आप लोगों को याद रखना चाहिए, 19 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वशासन का एक ऐतिहासिक प्रस्ताव पारित किया था। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी और इसके पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। कांग्रेस पार्टी द्वारा यह घोषणा की गई कि 26 जनवरी 1930 को भारतीय, भारतीयों द्वारा स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर में रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया था और इस दिन को अगले 17 वर्षों तक पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाया जाता रहा है। पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे और इस प्रकार जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान को अपनाया गया तो कई लोगों ने राष्ट्रीय गौरव से जुड़े इस दिन यानी कि 26 जनवरी पर कानूनी दस्तावेज को स्वीकार करना और लागू करना आवश्यक समझा। अब आपसे ही पूछता हूं, आप लोग एक कह देंगे, आप लोग सवाल करेंगे मुझसे कि 26 जनवरी ही क्यों चुना गया है? 20 जनवरी चुन लेते, 26 दिसंबर चुन लेते, फरवरी में चुन लेते, 26 जनवरी 1985 क्यों चुना गया, 26 जनवरी को क्यों चुना गया? तो 26 जनवरी की घटना, उससे पहले आप लोग एक देखते हैं कि 26 जनवरी 1930 को भारतीयों द्वारा स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था। उसी डेट को एक तरह से तारीख को हम लोगों ने माना राष्ट्रीय गौरव का से जुड़ा मानते हुए इस दिन को चुना था संविधान को पूरी तरह से लागू करने के लिए। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और गणतंत्र दिवस की अगर हम लोग बात करें कि इसका महत्व क्या है, तो गणतंत्र दिवस भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि इस दिन भारत ने अपना संविधान अपनाया था और देश के अपने कानून की घोषणा की थी। ब्रिटिश औपनिवेशिक भारत सरकार अधिनियम 1935 को अंततः बदलकर देश एक नई शुरुआत करने के लिए तैयार था और इसके अतिरिक्त इसी दिन भारत के संविधान की प्रस्तावना भी को भी लागू किया गया था। प्रस्तावना मोटे तौर पर एक व्यापक बयान है जो संविधान के प्रमुख सिद्धांतों को प्रस्तुत करता है।
और आप लोग जब प्रस्तावना को पढ़ते हैं ना, तो संविधान का उद्देश्य आप लोगों को समझ में आ जाता है, एक ओवरव्यू समझ में आ जाती है आपको कि अंदर जाकर आप लोग क्या पढ़ने वाले हैं। इसी दिन भारत ने औपनिवेशिक व्यवस्था को समाप्त किया और एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य बनकर बनाकर एक नई सुबह की शुरुआत की। यह दिन हमारे समाज और हमारे सभी नागरिकों के बीच स्वतंत्रता, बंधुत्व और समानता के प्रति हमारी प्रतिबद्धता की पुष्टि करने के लिए हमारे लोकतंत्र और गणतंत्र के मूल्यों को मानने का अवसर है। और यह दिन एक विशाल राष्ट्र की इच्छा का जश्न मनाता है, जो भारत की विविधता की में एकता का उदाहरण प्रस्तुत करते हुए एकल संविधान में शामिल माध्यम से शासित होना चाहता। और आप देखिए, अगर संविधान हमारा नहीं होता, मान लेते हम लोग, तो आप क्या लगता है भारत एक रह पाता? आप देखते हैं एक राज्य कहीं और भाग रहा होता, एक भाषा बोलने वाले कहीं और भाग रहे होते, कोई जुड़ाव ही ना होता। तो यही तो देश भर को जुड़ाव करने का काम करते हैं, संविधान हो, तिरंगा हो, आप देखते हैं, समझ रहे हैं आप। यहाँ तीन शब्द आप लोग काफी चर्चा में और सुनते होंगे। एक तो संप्रभु, तो इसमें आप देखेंगे संप्रभु का मतलब होता है भारत ना तो किसी अन्य राष्ट्र पर निर्भर है बल्कि एक स्वतंत्र राज्य है। और देखिए पॉलिटी में आप लोग राज्य का मतलब होता है देश से लगाया जाता है, ये आप लोग याद रखा करिएगा। इसके ऊपर किसी का कोई अधिकार नहीं है, यह अपने मामलों का संचालन करने हेतु स्वतंत्र है। हमारी स्वतंत्र विदेश नीति है, हमें जिस देश से संबंध रखना है रखना है, किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता है। लोकतांत्रिक या लोकप्रिय संप्रभुता के सिद्धांत पर आधारित है और सर्वोच्च शक्ति का अधिकार आम लोगों के पास है। आप देखते हैं हर पांच साल में आपके लोकसभा और विधानसभा के चुनाव होते हैं। अगर जनता को काम पसंद नहीं आता है तो वो बदल देती है। गणतंत्र प्रस्तावना इंगित करती है कि भारत में एक निर्वाचित प्रमुख होता है जिसे राष्ट्रपति कहा जाता है। वह अप्रत्यक्ष रूप से पांच वर्ष की निश्चित अवधि के लिए चुना जाता है। कहने के लिए देखिए राष्ट्रपति होता है शक्तियां, लेकिन वास्तविक शक्तियां आप देखते हैं प्रधानमंत्री के पास होती हैं, लेकिन राष्ट्रपति आगे एक तरह से बैठा रहता है, मोहरा आप लोग कह सकते हैं। और इस पर विवाद बना रहता है क्योंकि राष्ट्रपति का चुनाव आप देखते हैं कि लोकसभा, विधानसभा और राज्यसभा के सदस्य, निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं और जिसके पास बहुमत होगा उसी का राष्ट्रपति होगा। अभी जैसे द्रौपदी मुर्मू हैं, वो आप सभी जानते हैं कि एनडीए बीजेपी की राष्ट्रपति हैं, वो कहने के लिए देश की राष्ट्रपति हैं, लेकिन आपको लगता है कि प्रधानमंत्री साहब कोई प्रस्ताव भेजें, बीजेपी कोई प्रस्ताव भेजे और वो रिजेक्ट कर दें? नहीं, नहीं कर सकती है ना। तो हमारे गणतंत्र ने एक लंबा सफर भी तय किया है, हमें इस बात की सराहना करनी चाहिए और नई पीढ़ियां इस गणतंत्र को कितनी दूर ले आई हैं। साथ ही हमें यह भी याद रखना चाहिए कि हमारी ये यात्रा अभी भी पूरी नहीं हुई है। शिक्षा को देख लीजिए, अभी भी हम लोग पिछड़े हुए हैं। स्वास्थ्य की व्यवस्था देख लीजिए, गरीबी बढ़ती जा रही है, इन ओर भी हमें ध्यान देना होगा। बाकी आप लोग देखते रहा करिएगा, इस तरह की तारीखों को समझते रहा करिएगा।
और कई बार आप देखते हैं कि आपसे पूछ ही लिया जाता है कि 26 जनवरी को क्यों मनाया जाता है गणतंत्र, 26 नवंबर को संविधान दिवस क्यों मनाया जाता है, 15 अगस्त ही स्वतंत्रता दिवस क्यों मनाया जाता है। तो इसीलिए कहते हैं एक ओवरव्यू होना चाहिए आपके पास। चलिए, कोई आपका सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो ज़रूर आप लोग नीचे बता सकते हैं। किसी और टॉपिक पर अगर बात करनी है तो उसका भी नाम आप लोग नीचे लिख सकते हैं।